सर आप लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे? अपराधियों के अंदर आपका खौफ नहीं है। कितना दूर यहाँ थाना हुआ?
थाना यहाँ से करीब नौ तीन।
है आपको दिन भर बोला जाएगा अरे दारू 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 पकड़ो, दारू पकड़ने के लिए आप भागेंगे, शराबी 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 पकड़ो तो इस शराबी के पीछे भागेंगे। उधर बिहार के छपरा में एक ऐसी घटना घटित होती है जिससे पूरे देश का दिल दहल जाता है। बस इतना समझिए कि जो अपराधी हैं वो बिहार में सर चढ़कर बोल रहे हैं। कभी नेता के, के बाप को मार दे रहे हैं तो कभी जनप्रतिनिधियों को मौत के घाट उतार दे रहे हैं। और छपरा के धानाडीह गांव में आ, ट्रिपल मर्डर हो गया है और ये घटना सच में हृदय विदारक है। एक सरफिरा आशिक, एक सनकी आशिक जो है अपने प्रेमिका के घर पर जाता है और इसके बाद सो रहे चार लोगों में से तीन लोगों के ऊपर जो है हमला करता है, चारों के ऊपर हमला करता है और तीन लोगों की ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है। एक मां है जो जिंदगी और मौत की लड़ाई वो छपरा सदर अस्पताल में लड़ रही है, लेकिन दुर्भाग्य का बात यह है कि अपराधी आ, वो सर चढ़कर बोल रहे हैं, उनके अंदर किसी का खौफ नहीं है, न सत्ता का खौफ है, न शासन का खौफ है, न प्रशासन का खौफ है। हम लोग सुना करते थे कि बिहार में एक समय था जंगल राज हुआ करता था, क्या सच में फिर से बिहार में जंगल राज आ गया है? अभी दरभंगा में मुकेश सहनी के बाप को मौत के घाट उतार दिया गया, इसके बाद गोपालगंज में मुखिया और बीडीसी को मार दिया गया और फिर इसके बाद जो है छपरा में एक ऐसी घटना घटित होती है जिससे समाज के लोग और देश के लोग जो है आ, वो उनका दिल दहल जाता है। यही घर है और इसी घर पर जो है वो रोशन नामक अपराधी आता है, अपने साथियों के साथ छत पर चढ़ता है और परिवार के जो लोग सो रहे थे उनके ऊपर ताबड़तोड़ चाकू के साथ हमला करता है और तीन लोगों की मृत्यु हो जाती है। देखिए आस आस पड़ोस में इधर उधर कोई घर भी नहीं है, आ, चिल चीखने पर चिल्लाने पर कोई सुनने वाला भी नहीं है। और इसके बाद जो वो रोशन नामक अपराधी है वो किधर से चढ़ता है कुछ नहीं पता है। हालांकि ये खड्डा खड्डा सा कटा हुआ है, इसके ऊपर से चढ़ना आसान है और हमको लगता है कि आ, रोशन और आ, जो अपराधी है और अपने साथियों के साथ इसी से छत पर सो रहे लोगों के ऊपर पहुंचकर हमला करता है और इसके बाद तीन लोगों की ऑन स्पॉट डेथ हो जाती है। मां जो थी वो आ, हमले को भांप कर कूद फान कर इधर उधर रात में भाग कर किसी तरीके से अपना जान बचाने में सक्षम हो जाती है और वो अभी आईसीयू में भर्ती है। बहुत सारे लोग हैं यहाँ पर, हम इनसे जानेंगे कि भैया आखिर इतनी बड़ी घटना को कैसे अंजाम दे दिया गया। आ, जो है तमाम लोग हैं, गांव के लोग जो है आ, यहाँ पर डटे हुए हैं सुबह से। भैया इधर आइए, कैसे घटना घटित हो गई? कौन था वो जो चढ़ गया था छत के ऊपर?
ये बगल के गांव के दो लड़के थे।
हाँ। गांव के दो लड़के थे, तो चार लोग के ऊपर दो लोग हमला किया है।
जी। ऐसा तो वो सब कोई पुलिस कर्मी बोल रहे हैं कि दो है, वो स्वीकार किए कि हम दो ही लोग हैं, लेकिन दो लोग मर्डर चार लोगों कर सकते हैं।
हाँ। इस घर में कौन कौन रहता था?
दो लड़कियां थी और माता पिता उसके बस चार लोग।
हाँ। आ, दो लड़की और उनके माता पिता, मतलब चार लोग इस घर में आ, रात में छत पर सो रहे थे।
जी।
आ, जो है हमने सुना कि एक बजे रात को ये सारी घटना को अंजाम दिया गया।
जी।
हाँ।
कैमरा देखते ही बहुत सारे लोग जो है उस साइड में चले गए हैं। हाँ, आज इनके ऊपर हुआ है, कल इनके ऊपर होगा, तब इनको पता चलेगा कि हाँ, अपराधी का कोई जाति धर्म मजहब नहीं होता है, वो किसी को किसी भी समय किसी भी अवस्था में अपने लिए जो है किसी को भी मार सकता है। इसलिए आज डरिएगा ना तो कल आप भी कटिएगा, कल आप भी मारा जाइएगा, और मारा जब जाइएगा तो कोई बोलने वाला नहीं रहेगा, और जब आपको मार कर चला जाएगा तो चार लोग ऐसे भी आवाज सुनते ही, माइक लेकर ही और कैमरा देखते ही जो है भाग कर खड़े हो जाएंगे। हमको क्या पड़ा था पटना से यहां आने पे चार हजार रुपया पेट्रोल खर्च करने में, लेकिन नहीं, अपराधी बढ़ रहे हैं। और सच बात यह है कि प्रशासन के अंदर अंदर इनके अंदर तनिक भी खौफ नहीं है। अगर प्रशासन का खौफ होता तो शायद से अपराधी एक बार जो है घटना को अंजाम देने से पहले हजार बार सोचता। और यही कारण है कि बिहार में जंगल राज की उपमा हर बार दी जाती है। सत्ता बदलती है, शासन बदलता है, प्रशासन बदलता है, लोग बदलते हैं, सत्ताधीश बदलते हैं, मुख्यमंत्री बदलता है, उप मुख्यमंत्री बदलता है, लेकिन बिहार में अंजाम जो है और परिणाम नहीं बदलता है। आज कल परसों दूसरे तीसरे दिन जो है कोई ना कोई मारा जाता है और मार मार कर जो है उनको मौत के घाट उतार दिया जाता है। सर, आप लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे?
अभी तो फ़िलहाल हम लोग के यहाँ पे ड्यूटी में लगाया गया है।
ड्यूटी में लगाया गया है, ईमानदारी के साथ काम कर रहे हैं, अपराधियों के अंदर आपका खौफ नहीं है।
हाँ ईमानदारी से। वो तो अपराधी लोग जानेगा कि खौफ है या नहीं है।
आप लोग खौफ बनाइबे नहीं किए हैं तो कैसे अपराधी जो है खौफ में रहेगा? बताइए, अपराध कितना दूर यहाँ थाना हुआ?
थाना यहाँ से करीब नौ तीन कितना चार चार किलोमीटर।
बताइए, चार किलोमीटर दूर थाना है, दो पेट्रोलिंग गाड़ी तो इधर हाउ हाउ करके जो है घूमती होती ना।
एक से डेढ़ किलोमीटर एक से डेढ़ किलोमीटर।
हाँ? हाँ? एक से डेढ़ किलोमीटर, बिल्कुल खौफ नहीं इन लोगों का है। बताइए, ऐसे जो है कोई भी घर पर चढ़कर हमला कर दे रहा है, ये बाहर बिहार से बाहर जब आवाज और बात जाएगी तो बिहार की शोभा बढ़ेगी या घटेगी? बताइए आप लोग, आपका क्या गलती है, लेकिन आप भी क्या कीजिएगा, आपको जो दायित्व तो दे दिया जाता है, आपको दिन भर बोला जाएगा अरे दारू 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 पकड़ो, दारू पकड़ने के लिए आप भागेंगे, शराबी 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 पकड़ो तो इस शराबी के पीछे भागेंगे। उधर इनको जो है जो है स्कॉर्पियो से शराब माफिया जो है वो दारू सप्लाई करता है, बेचारे अपने खटपटिया से जो है उसको पकड़ने दौड़ते हैं, तो इनको जहां लगा दिया जाता है ईमानदारी के साथ करते हैं। लेकिन दुर्भाग्य का बात यह है कि जो है ऐसी घटनाओं घटना जो है बिहार में वो दिन दिहाड़े रात में खुल्लम खुल्ला हो जाती है। तीन लोग की मौत हुई है मित्रों, तीन लोग की, मतलब सोचिए कि तीन लोगों की जान चली गई है और अभी भी जो है वो कोई मतलब कहने को, बताने को, देखने को नहीं है। क्या हुआ, कैसे हो गया ये सब?
पता चला है कि रात में उधर से चढ़ के पीछे से देख रहे हैं खड्डा खड्डा है उसमें चढ़ के और बता रहा है लोग कि दो लोग मिल के चार लोगों का हत्या कर दिया।
हाँ।
ये संभव है क्या?
हाँ।
इस गांव के लोगों को हम नामर्द समझेंगे।
हाँ।
ये गांव के लोग हमको लग रहा है कि पूरा इनके अंदर का जमीर मर चुका है। हम लोग अमनौर से यहाँ आ गए, लेकिन गांव वाले का कोई पता नहीं है।
और जो मारा है उसका घर यहीं से दिख रहा है, यहीं से दिख रहा है।
एकदम सामने सामने दिख रहा है और वहाँ जो भी
क्या जी? बगले का है ना मारने वाला?
पाँच सौ पाँच सौ मीटर की दूरी पर, पाँच सौ मीटर की दूरी पर।
हाँ? आप कहे नहीं बोलते हैं सर? जब तक नहीं बोलिएगा सुनेगा कौन? आज इनको मारा है, कल आपको भी मार देगा कोई शराब माफिया, भू माफिया, बालू माफिया है। बताइए, आए दिन खबर आती है कि बालू माफिया के ऊपर ट्रक, बालू माफिया ट्रक चढ़ा दिया पुलिस के ऊपर।
सवाल ये है कि पुलिस वाला के सामने मीडिया बंधु गए थे तो वहाँ पे लाठी लेके चहेट रहा है मीडिया वाले लोगों का, वही व्यक्ति जो इस मर्डर में शामिल है और खुलेआम सरेआम वहाँ पे घूम रहा है, लेकिन ये लोग सिर्फ वर्दी पहने हैं और टोपी लगा लिए हैं, लेकिन उसको पकड़ने का ये इन लोगों के पास औकातें नहीं है। ये लोग ये, हाँ हाथ बांध दिए गए हैं, इन लोगों के पास कोई ऑर्डर ही नहीं है कि उसको पकड़िए या धरिए।
इनके हाथ बांध दिए गए हैं, क्या करे बेचारे।
यहाँ पे थाना अध्यक्ष के द्वारा लीपापोती किया जा रहा है और अपने जाति के लोगों का संरक्षण दिया जा रहा है। थाना रसूलपुर थाना प्रभारी जो हैं अपने जाति के लोगों को संरक्षण देने के लिए ऐसे ऐसे ईमानदार पदाधिकारियों का हाथ बांध के रखे हैं कि आप लोग रहिए और उस वो जो अपराधी जो है वो लोगों को चहेटते रहे और मारते रहे, उसको खुला घूमने दीजिए।
यहां से जिसने इस घटना को पूरा अंजाम दिया, बगल में ही गांव में जो है घर है, लेकिन जो है कोई प्रशासन के अंदर खौफ नहीं। आओ काटो पीटो मारो चीर फाड़ कर चले जाओ। इनको भी पिस्टल दिया जाता है। अरे इनके हाथ खोलिए ना, अपराधी थर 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 कांपेंगे। इनके इनको भी पिस्टल दिया जाता है। दे दीजिए एनकाउंटर का आदेश, खत्म कर देंगे ये लोग जो है अपराध को।
यही यही स्टार यूपी, इसी स्टार को देख के यूपी में लोग थर थर क्यों कांपते हैं और यहाँ पे इनको देख के लोग एकदम हुर हुर करता है और अपराधी सामने से घूमता है, क्यों?
थर कर कांपते हैं।
कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं इन, कहीं ना कहीं इनके इच्छा शक्ति को दबाया गया है।
अरे ये लोग शुरू भर्ती होते हैं और ये लोग शुरू में भर्ती होते हैं और रिटायर हो जाते हैं और जीवन में कभी भी पिस्टल जो है सिर्फ साफ करते हैं, लेकिन गोली चलाने का इनको मौका नहीं दिया जाता है, क्योंकि सबको पता है यार इनको, इनके हाथ बांध कर रखे गए हैं। अब दुर्भाग्य का बात है कि छपरा के इस गांव में मातम का माहौल है। अब पता नहीं गांव में है या नहीं, लेकिन इस घर में तो है। अब कोई झाड़ू लगाने वाला नहीं, कोई चिराग बचा, जलाने वाला नहीं बचा है। एक लड़का है वो बाहर कमाता था, घर में अब सिर्फ दो लोग बचे हैं, तीन लोगों की जान चली गई है। लेकिन सवाल यही है कि आखिर ये सुशासन जी की सरकार में सु और शासन कब आएगा? सु और शासन गायब हो गया है और इसके बाद जो है सुशासन जी का सरकार का जो बंटा धार हो गया है। मतलब सोचिए कि आ, ये घर है और कोई भी इस पर चढ़कर जो है किसी को भी मार मूर के जो है अपना चल, चलता बनता है, कोई खौफ नहीं है। अब सवाल ये भी है कि क्या फास्ट जो है फास्ट ट्रायल होगा और इसके बाद जो है अपराधी को जल्दी से जल्दी सजा मिलेगी या फिर जेल के बाद फिर से बेल मिलकर वो दिन दिहाड़े घूमेगा। खौफ बनना चाहिए, पुलिस का भी खौफ होना चाहिए, कानून का भी खौफ होना चाहिए। अपराधियों के अंदर सच में जब तक खौफ नहीं होगा तब तक कोई भी सरफिरा आशिक अपराधी जो है बिना जाति धर्म देखे किसी को भी जो है मौत के घाट उतार देगा। सवाल ये बड़ा है कि छपरा में ट्रिपल मर्डर, इसके पहले आज के एक महीना पहले इसी छपरा जिला में, इसी सारण में दो एडवोकेट की हत्या कर दी गई थी, डबल मर्डर, और आज ट्रिपल मर्डर। दुख का बात है और इस दुख की घड़ी में सबको एक साथ सोचना चाहिए कि आखिर बिहार को भय मुक्त, गुंडा मुक्त, अपराधी मुक्त कैसे किया जाए और इन लोगों को खुली छूट जो है अपराधियों को पकड़ने की, गिरफ्तार करने की, एनकाउंटर करने की कब दिया जाए। बाकी आप लोग सच में समझदार हैं। आ, ये इस मामले में तुरंत जो है त्वरित कार्रवाई हो, कार्रवाई हो गई, अपराधी गिरफ्तार है, लेकिन उन परिवार को जल्द से जल्द न्याय मिलना चाहिए।